हेलो एवरीवन, मैं सईद रहमान, आप देख रहे हैं SR Advice. दोस्तों इकसठ का गीगाबाइट का बोर्ड है, इकसठ बोर्ड गीगाबाइट का। जिस बोर्ड का problem जो है मैं आपको दिखाती हूँ ठीक से। चलो मैं पावर ऑन करता हूँ। ये आप देख सकते हैं बोर्ड ऑन नहीं हो रहा है, नहीं हो रहा है बोर्ड ऑन। अब मैं ये eighty X four pin eight X connector को निकाल देता हूँ। मेन स्विच एक बार ऑफ ऑन करके मैं फिर से पावर ऑन करूँगा, नहीं हो रहा है। फिर से इसको लगा दूंगा। चलो ऑन होके बंद हो गया। मैं ये फिर से लगा देता हूँ। हाँ भाई, ऑन हो गया बोर्ड। आप यहाँ पे देख सकते हैं एफ एफ आ रहा है, बोर्ड तो बंद हो गया, फिर ऑन हो गया, फिर ऑफ हो जाएगा। यहाँ पे एफ एफ आ रहा है, डिस्प्ले भी आ रहा है, लेकिन कुछ देर चल के फिर बंद हो जाता है। बार बार ऐसे problem होता है। जब मैं ऑन करने की कोशिश कर, करूँगा कभी ऑन होगा कभी नहीं ऑन होगा। अगर ऑन होने के ऑन हो भी गया तो थोड़ा टाइम बाद फिर से ऑफ हो जाता है। तो ऐसे problem होता है ये मदरबोर्ड में। कभी कभी डिस्प्ले आता है, कभी कभी नहीं आता है, कभी कभी ऑन ऑफ हो जाता है। तो मैंने सब चेक किया, चेक करने के बाद कुछ फॉल्ट यहाँ से कुछ वी आर एम सेक्शन से रैम सेक्शन से कुछ फॉल्ट नहीं नज़र नहीं आ रहा था। तो ये जो PCH है, ये PCH टच करके बहुत ज़्यादा हीट हो रहा है PCH. लेकिन आपका जो डायग्नोस्टिक कार्ड है, डायग्नोस्टिक कार्ड में अगर आपका PCH ज़्यादा हीट होता तो ये जो आपका रीसेट का लाइट है, ये रीसेट का लाइट बराबर जलना चाहिए था, लेकिन नहीं जल रहा है। मतलब कि PCH हीट शॉर्ट नहीं है। अगर PCH शॉर्ट होता तो ये लाइट बराबर जलता, लेकिन ये नॉर्मल बिहेव कर रहा है। तो डायग्नोस्टिक कार्ड देख के लग रहा है कि ये बोर्ड पूरा ओके है।
ये जो PCH है बहुत ज़्यादा हीट हो रहा है, कुछ देर चल के बंद हो जाता है। तो इसका आज हम ट्रबल शूट करेंगे। चलिए बोर्ड को ऑफ कर देता हूँ। ऑफ करने के बाद इसका फॉल्ट फाइंड करता हूँ, ट्रबल शूट करता हूँ कि प्रॉब्लम कहाँ से हो रहा है। तो मैंने आपको पहले ही बताया कि मैंने पूरा बोर्ड चेक किया, V R M section, RAM section सभी मैंने चेक किया, मेरा रैम प्रोसेसर भी चेक किया, सभी ओके है, और V R M section, RAM section सभी ओके है। लेकिन ये जो PCH है, P C H platform controller hub, बहुत ज़्यादा हीट हो रहा है। तो जब मैं PCH का ये जो हीटसिंक है इसको मैंने निकाल के इसको निकाल दिया। निकाल देने के बाद इसके इसके ऊपर लगा हुआ है छोटे छोटे, आप देख सकते हैं, ये नॉन पोलराइज कैपेसिटर टाइप का लगा हुआ है, तो शायद नॉन पोलराइज कैपेसिटर ही होगा। तो ये जो मैं चेक कर रहा हूँ मल्टीमीटर से, कंटिन्यूटी रेंज में डाला। अब इसको मैं जब चेक कर रहा हूँ तो ये शॉर्ट दिखा रहा है, सभी सब शॉर्ट शॉर्ट दिखा रहा है। ऐसा होता है जब आपका PCH या फिर नॉर्थ ब्रिज या फिर साउथ ब्रिज आपका शॉर्ट होता है, लेकिन ये शॉर्ट नहीं है क्योंकि ये जो डायग्नोस्टिक कार्ड है, डायग्नोस्टिक कार्ड बता रहा है कि शॉर्ट नहीं आ रहा। ये जो ये अगर शॉर्ट होता तो आपका कभी भी डिस्प्ले नहीं आता, लेकिन ये डिस्प्ले आ रहा है, आने के बाद कुछ देर चल के बंद हो जाता है। तो मतलब ये ओके है, फिर भी ये इसका ऊपर लगा हुआ जो कैपेसिटर ये शॉर्ट दिखा रहा है। तो ऐसे पहले भी कुछ बोर्ड में आ, मैंने ये फॉल्ट देखा और आ, मैंने रिपेयर किया, तो उस बोर्ड में प्रॉब्लम क्या था कि नो डिस्प्ले का प्रॉब्लम था। तो उस बोर्ड में भी ऐसे जो नॉन पोलराइज कैपेसिटर ये शॉर्ट दिख रहा था, तो आसपास कुछ component ख़राब था, तो मैंने इसको रिप्लेस कर दिया, बोर्ड ओके हो गया। लेकिन इस बोर्ड में आपका डिस्प्ले आ रहा है, कुछ देर चल के ऑफ हो जा रहा जा रहा था। तो इसके आसपास आप देख सकते हैं, आपको मैं दिखाती हूँ, आप देख सकते हैं इसके आसपास जो आ, ये आप देखिए आ, जो transistor टाइप कुछ लगा हुआ है, इसके इसका ऊपर जो नंबर है, इस नंबर से पता चलता है कि ये transistor है या फिर mosfet है। आप देख सकते हैं ये ये छोटे छोटे जो component S M D type component है, इसको चेक करना पड़ेगा। इकसठ बोर्ड में इंटेल का ज़्यादा से ज़्यादा इंटेल का बोर्ड होता है, ये गीगाबाइट का बोर्ड है। इकसठ बोर्ड में यही प्रॉब्लम आता है कि PCH के आसपास जो आपका ये जो transistor या फिर mosfet लगा हुआ है, इसका ये शॉर्ट हो जाता है। इतना छोटा छोटा S M D type का component शॉर्ट होने के जाने की वजह से आपका डिस्प्ले नहीं आता, आ, कुछ देर चल के बंद हो जाता है, ओवर हीट का प्रॉब्लम होता है, रिस्टार्ट हो जाता है, आपका कभी डिस्प्ले आता है कभी डिस्प्ले नहीं आता, सभी प्रॉब्लम मैक्सिमम टाइम प्रॉब्लम है, मैंने यही से पाया है। तो आज का फिर यही यही चेक कर लेता हूँ कि प्रॉब्लम कहाँ से हो रहा है।
तो यहाँ पे आप देख सकते हैं ये दो कंपोनेंट लगा हुआ है। मैं इसको चेक करूँगा। मल्टीमीटर को कंटिन्यूटी रेंज में डाला, डालने के बाद में चलो इसको चेक कर लेता हूँ। मल्टीमीटर का साउंड बहुत लो है, अगर बीप साउंड देगा तो आप शायद सुन नहीं सकते, मैं बता दूंगा। ये तो ओके बता रहा है। चलिए ये ओके है कंपोनेंट। ये कंपोनेंट देखता हूँ, कोई बीप साउंड नज़र नहीं आ रहा है। हाँ, वैल्यू शो हो रहा है। सिलेक्ट में टच करके, हाँ ये जो बीप साउंड आ रहा है कंटिन्यू बीप साउंड और वैल्यू जीरो जीरो, मतलब कि ये कंपोनेंट शॉर्ट है। ओके, ये शॉर्ट मिल गया। और यहाँ पे चेक कर लेता हूँ। आप शायद सोच सकते हैं सिर्फ ये तीन चार एस एम डी component मैं क्यों मैं क्यों चेक कर रहा हूँ, क्योंकि मैंने पहले भी ये बोर्ड रिपेयर किया, अब ये भी शॉर्ट है। तो मैंने पहले भी ये बोर्ड रिपेयर किया, ये problem यहीं से हो रहा था, तो इसीलिए मैं डायरेक्ट यहाँ पे चेक करता चेक कर रहा हूँ। आप शायद सुन सकते हैं या फिर नहीं सुन, आप रीडिंग देख के आपको पता चल जाएगा कि यहाँ पे बीप साउंड आ रहा है, मतलब ये भी शॉर्ट है, ये शॉर्ट नहीं है। तो दो component S M D component short अभी तक नज़र नज़र आया, एक ये और एक ये। तो इसके ऊपर जो कुछ आ, लिखा हुआ है तो उस आ, उसको देख के पता लगाना होगा कि ये क्या है, mosfet है या फिर transistor है। इसके ऊपर नंबर है डब्ल्यू वन सेवन, उसका नंबर भी डब्ल्यू वन ऐसे कुछ है, सेम नंबर है। तो आ, एक वेबसाइट है, आप शायद जानते होंगे, S manual dot com, S hyphen manual dot com. आप वहाँ पे जाके ये marking S M D type component check कर सकते हैं कि ये कंपोनेंट क्या है, डायोड है या फिर transistor है, mosfet, कोई भी आपका marking S M D type component आप वहाँ पे जाके देख सकते हैं कि ये क्या है और उसका वोल्ट एम्पियर आप वहाँ पे जाके देख सकते हैं। तो ये जो डब्ल्यू वन मतलब कि ये आपका एन पी एन transistor है। ये मैं डब्ल्यू वन का पहले देख चुका हूँ, ये एन पी एन transistor है। ये शायद आपका फिफ्टी वोल्ट आउटपुट और वन हंड्रेड या फिर टू हंड्रेड मिली एम्पियर का होगा। तो क्या क्या करना होगा, सेम नंबर अगर नहीं मिला तो अदर्स कोई भी नंबर का एन पी एन transistor आप सेम एम्पियर और सेम वैल्यू देख के इसके रिप्लेस कर सकते हैं। इसको रिप्लेस करने के बाद आपका बोर्ड ओके हो जाएगा, गारंटी है। तो रिप्लेस करने के वक्त आप उसका नंबर देख के आप आ, उसका वैल्यू, उसका आपका क्या कहते हैं वोल्टेज और एम्पियर आप देख के आपको आ, ये चेंज करना पड़ेगा। और हाँ, और एक बात मैंने ये जो कैपेसिटर है मैंने आपको बताया नहीं कि ये कैपेसिटर मैंने पहले चेक किया है, ये कैपेसिटर भी शॉर्ट दिखा रहा है, लेकिन ये शॉर्ट नहीं है। क्यों, कैसे पता चला ये शॉर्ट नहीं है? चलिए आपको दिखाती हूँ कि कैसे पता चला कि कैपेसिटर शॉर्ट नहीं है। बीप साउंड आ रहा है लेकिन ये शॉर्ट नहीं है। ये जो कैपेसिटर, हाँ ये नहीं है, हाँ ये कैपेसिटर, ये बीप साउंड आ रहा है लेकिन रीडिंग शो हो रहा है वन नाइन, ठीक है, वन नाइन रीडिंग शो हो रहा है, मतलब कि ये शॉर्ट नहीं है, अदर कहीं और शॉर्ट होने की वजह से ये बीप साउंड आ रहा है। अगर ये शॉर्ट होता तो जीरो जीरो आ रहा था, जीरो जीरो वन आता, जीरो जीरो टू आता, मैक्सिमम टाइम सिक्स के नीचे आता है जो शॉर्ट होता है, लेकिन ये नाइनटीन शो हो रहा है वैल्यू, तो ये शॉर्ट नहीं है। वो जो दो component मैंने देखा है, वो दो component शॉर्ट होने की वजह से ये शॉर्ट दिखा रहा है। ये जो दो component, आप ये दो component चेंज करके आपका बोर्ड आप ठीक कर सकते हैं। दूसरी कोई भी बोर्ड हो सिक्सटी वन का, आप अगर आपका कहीं भी फॉल्ट नज़र नहीं आया तो आप यहाँ चेक कीजिए, आपका फॉल्ट आएगा। मैंने ऐसे प्रॉब्लम का सिक्सटी वन का बोर्ड ज़्यादा रिपेयर नहीं किया, आठ दस बोर्ड रिपेयर किया, तो आठ दस बोर्ड में शायद एक बोर्ड छोड़ के बाकी सब बोर्ड में यही यहाँ पे प्रॉब्लम था। ये जो S M D type component है, ये component में प्रॉब्लम था, तो मैंने निकल दिया। इसीलिए मेरा कॉन्फिडेंस है कि ये बोर्ड यहीं से हो रहा है। आपका देखा है भी आपको कि ये शॉर्ट था, तो आप इसको रिप्लेस, आपका अगर ये प्रॉब्लम आ रहा है तो आप इसको रिप्लेस करके आपका बोर्ड ठीक कर सकते हैं। तो दोस्तों अगर आज इतना ही, अगर वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज़ लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए, शेयर कीजिए, और अगर सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिए।